लगता है दो मुर्गियों के बच्चे निकले हैं दोस्त चलो देखते हैं कितने बच्चे निकाली हैं यह मुर्गी बहुत सारे बच्चे निकाली होगी बाहर तो बहुत ननने से पेरे से बच्चे दिखे रहे है यह मुर्गी का बच्चा एक बाहर आया है इससे अभी नहीं उठातें बागी की जो राइट साइट की मुर्गी दिख रही है चार-पांच बच्चे बाहर आए इसके इसलिए अभी इसको उठाते हैं यह तीन मुर्गिया निकालना है बच्चे बहुत सारे मुर्गिया हैं खुड़त पर अंडों पर देख सकते हो फ्रेम इस तरह का फ्रेम बना लीजिए मस्त आपको यूस्फुल होगा बहुत मदद हो कि मेरे पिछले वीडियोस में इस फ्रेम किस तरह बनाना है इसकी खासियत क्या है वह इंफर्मेशन है वह देखिए आई-कार्ड पर दे दूंगा वीडियोस अभी आप इससे उठाते हैं अभी हम इसको कितने बच्चे निकले यह देखते हैं भी प्यारे से वाव मस्त दि अभी गिनते हैं कितने बच्चे निकले हैं अरे कालू इतना काला निकला है काला प्यारा होता है काला भी दो बच्चे हो गए यह तीन और चार बच्चे चार बच्चे अभी ये अंडे में से अभी अभी निकल रहा है और नहीं निकला है इसे ये मुर्गी के निचे डाल देते हैं दूसरी मुर्गी के निचे थोड़ी एर में निकल जाएगा हो एक दो तीन घंटे में कितने हो गए चार बच्चे हो गए डबे में यह पांच छे बच्चे पिसल जा रहे हैं पहले दिन के जो बच्चा रहते हैं महुत पिसल थे कमीन है इस साथ आठ होगे आठ होगे नहां आठ होगे 9 10 11 12 14 14 बच्चो निकले एक बच्चा उदर दाल दिये हैं टोटल 15 हो गए यह मुर्गी के तो इस तरह से बठाईये मस्त बच्चे निकलते हैं प्यारे प्यारे से बहुत अच्छा लगता है ना दोस्त जब बच्चो छोटे से रहते हैं पसक्त अब जो चृटले है बाजू निकल देते हैं कितने अंड़े पच्च और ये देखते हैं यह आभी तीनंडे बच्चे समय यह तीन रा डूंडे में से इस तेन में से गंदे को आच्छे यह देखकर आचरे सो जो बच्चा सकता है यह बच्चाम को दालते ह बायक चोप यह वाली जाली में मुर्गी को 3 दिन तलग्रक रख कर इसके वच्चों के सथ गुड़ का पानी लेधा देते हैं अभी atura कितना दिया है दिये हैं यह जाली में है बच्चे को एक ग्राम अभी फोटीन बच्चा निकले है 14 ग्राम गूर्ड पानी में भिगा देकर अच्छे से गुला कर यह वर्तन में डाल दिये